नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ मैं atrazine के ऊपर, जो कि हमारा मक्के में जो अनवांटेड हमारा घास खरपतवार आ जाता है उसको रोकने में काफ़ी ज़्यादा सक्षम रहता है। हालांकि मैंने इसका इस्तेमाल पिछले साल किया था, तो इस साल मैं आपको इसका रिव्यू दे रहा हूँ। काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट रहते हैं। बहुत सारी कंपनी के आपको जो है atrazine मिल जाता है, अलग अलग कंपनी के अलग अलग नाम से आपको मिल जाता है, जिसमें कि atrazine आपका जो है fifty percent W P form में टेक्निकल जो सॉल्ट रहता है वो डला रहता है, उसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट रहते हैं, जिसको आप जो है लगभग मक्का बीजाई के जो है तीसरे दिन अगर आपको इसको छिड़काव करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको रिजल्ट अच्छे देखने को मिलते हैं। और इसका समय जो रहता है वो आपका जब मक्का अंकुरित हो जाता है उससे पहले पहले आप इसका छिड़काव करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं। और कीमत की बात करूँ तो दोस्तों लगभग जो है आधा किलो की पैकिंग आपकी जो है इसमें जो है प्राइस लगा हुआ है लगभग दो सौ बीस दो सौ तीस रुपये के आसपास आपका टैग प्राइस लगा रहता है, जो कि आपको मार्केट में एक सौ अस्सी से लेकर दो सौ या दो सौ बीस रुपये में आपको आपका रिटेलर जो बीज भंडार वाला है वो आपको दे देगा। तो डोज़ की बात की जाए तो दोस्तों मेन आपका डोज़ रहता है। बहुत सारे दोस्तों को ये सवाल रहता है कि इसका डोज़ कितना डाला जाए। डोज़ की बात करूँ तो दोस्तों डोज़ आपका रहता है पंद्रह से अठारह लीटर की टंकी में जो है आप इसको लगभग लगभग जो है तीस से चालीस या पैंतालीस ग्राम के आसपास आप जो है इसको डाल सकते हैं। आप अप, अपनी स्प्रे की स्पीड के अनुसार इसको डाल सकते हैं। अगर आप धीरे स्प्रे करते हैं तो आप इसका डोज जो है लगभग तीस से पैंतीस ग्राम रखिए। अगर आप जल्दी जल्दी स्प्रे करते हैं, आपका पंप बड़ा है, थोड़ा फुहारा आपका बड़ा लगा है नोज़ल, तो आप इसका डोज जो है लगभग चालीस से पैंतालीस ग्राम भी रख सकते हैं। एवरेज आप जो है पैंतीस से चालीस ग्राम इसका डोज रखें, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। और यही नहीं दोस्तों, आप इसका इस्तेमाल जो है यूरिया या फिर आप जो है रेत में मिला के भी इसका जो है इसको भस्म की तरह जो है इसको जो है खेतों में डाल सकते हैं, पर वो प्रोसीजर आपका काफ़ी लंबा रहता है, काफ़ी समय उसमें लगता है, काफ़ी जो है आपको बोरे उठाने पड़ते हैं। तो इससे बेटर है कि आप इसको पानी में छिड़काव करके जो है डायरेक्ट इसका स्प्रे करें और पूरा का पूरा खेत आपका जो है इससे स्प्रे होना चाहिए। और स्प्रे हमेशा उल्टे चलते हुए करें ताकि आपका जो स्प्रे रहता है उसके ऊपर आपका पाँव ना लगे। हालांकि दो से तीन दिन तक आप इसमें पाँव ना डालें तो काफ़ी बेटर रहता है। हालांकि बारिश का इतना कोई इफेक्ट नहीं है, अगर आप आज छिड़काव कर देते हो, दो दिन के बाद बारिश होती है, अगले दिन बारिश होती है, तब भी आपका जो है यूज़ काफ़ी रहता है। उसके बाद निंदाई की बात आती है तो निंदाई भी कर लेते हो तो उसके बाद भी जो है अपना असर पूरा का पूरा दिखाता है। तो दोस्तों एक बीघा की बात करूं तो लगभग एक बीघा में आपके जो है दो से तीन पंप आपके स्प्रे लग जाते हैं पंद्रह से अठारह लीटर के। और डोज की बात करूं दोस्तों सॉल्ट की, तो लगभग जो है आपका सौ से डेढ़ सौ ग्राम के बीच में जो है आपका एक बीघा में जो है छिड़काव हो जाता है। इसी के साथ दोस्तों आपका जो पूरा का पूरा पाँच सौ ग्राम रहता है वो लगभग लगभग जो है चार से पाँच बीघा में आपका इस्तेमाल हो जाता है। तो इसी के साथ दोस्तों अगर कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अपना मूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।